सो, दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि फ़ोन पे से आप लोन कैसे ले सकते हैं। अगर आपको लोन की नीड है तो आप फ़ोन पे से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो कि मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि आप फ़ोन पे से जो है कैसे आप लोन के लिए अप्लाई करेंगे, क्या सब आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करना पड़ेगा। मैं आपको इस वीडियो में टोटल प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो अगर आपको जो है लोन की नीड है, अगर आपको लोन की सख्त ज़रूरत है तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको फ़ोनपे एप्लीकेशन को ओपन करना है और जैसे ही आप ओपन करेंगे आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले करना क्या है, लेफ्ट साइड में आपको जो है प्रोफाइल का आइकन दिख जाएगा, देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा बैंक अकाउंट का, तो इस पर क्लिक करके आपको कोई सा भी एक बैंक अकाउंट को ऐड करना है। ऐड करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा लोन रीपेमेंट, देख सकते हैं, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे काफ़ी सारे लोन कंपनियों का नाम शो कर जाएगा, जो कि देख सकते हैं इतने सारे लोन कंपनी लोन प्रोवाइड करते हैं, जो कि इतने सारे जो है मोस्ट पॉपुलर है। लेकिन इन्हीं में से कुछ ऐसे कंपनी है जो कि मोस्ट पॉपुलर है, जैसे कि यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ क्रेडिट भी, कुछ इस तरीके से सर्च कर लेता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं क्रेडिट बी नाम का जो है यहाँ पे आ चुका है, देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है क्रेडिट बी। ऐसे तो यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन जो है लोन प्रोवाइड करते हैं, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं, मतलब इतने सारे कंपनी जो है लोन प्रोवाइड करते हैं, काफ़ी सारे लोन कंपनियों का जो है नाम यहाँ पे लिस्टिंग किया गया है। लेकिन इन्हीं में से कुछ ऐसे कंपनी सब है जो मोस्ट पॉपुलर है। तो यहाँ पे मैं सर्च कर लिया हूँ क्रेडिट बी, कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं और देख सकते हैं यहाँ पे क्रेडिट बी नाम आ चुका है और यहाँ पे ये लोगो आपको दिख जाएगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, तो आपको अपने मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पे वही नाम सर्च करना है जो अभी आप फ़ोन पे में सर्च किए हैं, क्रेडिट बी। जैसे ही आप क्रेडिट बी सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे जो है क्रेडिट बी नाम का ऑफिशियली ऐप दिख जाएगा। तो इस एप्लीकेशन को सबसे पहले आपको डाउनलोड कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे देखते हैं मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा हूँ, तो आपको सबसे पहले डाउनलोड करना है, उसके बाद आपको ओपन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ओपन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पे लैंग्वेज सेट करने का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पे आपको लैंग्वेज सेट कर लेना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा देर प्रोसेसिंग लेगा कुछ इस तरीके से और आपको जो है मोबाइल नंबर फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा कि आपको जो है किस किस्म का लोन यहाँ पे मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं पाँच लाख रुपए तक का लोन मिलेगा, अस्सी हज़ार रुपये का मिलेगा, दो लाख रुपये का मिलेगा, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। यानी कि इतने कैटेगरी का लोन यहाँ पे मिलता है, जो कि बिजनेस लोन देख सकते हैं चार लाख रुपये तक का मिलता है। तो आपको सबसे पहले करना क्या है, नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा log in sign up with mobile, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे मोबाइल नंबर को सेट करना है कि आप किस मोबाइल नंबर से इस एप्लीकेशन में अकाउंट बनाना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिख जाएगा, कंटिन्यू पे क्लिक करना है।
जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव हो जाएगा, तो ओटीपी जो है ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाएगा। और उसके बाद जो है आपको नीचे स्क्रॉल करना है कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे आपको टर्म ऑफ कंडीशन है इस पर टिक करना है। और उसके बाद जो है आपको यहाँ पे I agree का ऑप्शन दिख जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है, फिर आपको अलाउ पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे रेफरल कोड डालने का ऑप्शन आ जाएगा सबसे पहले। तो यहाँ पे देख सकते हैं रेफरल कोड डालना ज़रूरी नहीं है, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसे खाली भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है no I don't have a referral code, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको पैन नंबर फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको पैन नंबर फिलअप करना है अपने पैन कार्ड का, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और पैन नंबर फिलअप करने के बाद नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, सबमिट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको इनकम डिटेल्स फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है इनकम डिटेल्स। तो सबसे पहले यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा एम्प्लॉयमेंट टैब। तो यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट टैब में आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा, सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉय। दोनों में से आप कोई भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आता है मंथली इनकम, तो यहाँ पे आपको अपने महीने का इनकम डालना है, जो भी आपका मंथली इनकम है। और उसके बाद जो है आपको यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, सबमिट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको लोन अमाउंट अप्रूव हो जाएगा और यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा कंग्रेचुलेसन, और यहाँ पे नाम शो कर जाएगा और देख सकते हैं लिखा हुआ आ जाएगा you are eligible for a loan up to पच्चीस हज़ार रुपया, यानी कि आप जो है फर्स्ट टाइम पच्चीस हज़ार रुपये तक लोन ले सकते हैं। यानी कि जब आप जो है लोन के लिए अप्लाई करेंगी तो सबसे पहले आपको कम ही लोन अमाउंट अप्रूव होगा, और जब आप उस अमाउंट को जो है ले करके पे कर देंगे उसके बाद जो है आपका लोन अमाउंट इंक्रीज हो जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो चुका है, यहाँ पे ग्रीन टिक लग चुका है। अब यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा कंटिन्यू टू अप्लाई, नीचे देख सकते हैं, तो आपको इस पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको केवाईसी डॉक्यूमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा केवाईसी डॉक्यूमेंट, तो आपको इस पे क्लिक करना है। और जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सबसे पहले देख सकते हैं एक ऑप्शन मिल जाएगा एड्रेस प्रूफ का, देख सकते हैं, यानी कि एड्रेस प्रूफ में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा सबमिट का, तो आपको इस पे क्लिक करना है। और जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, आधार ई केवाईसी और फिजिकल केवाईसी। तो आपको यहाँ पे ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है आधार ई केवाईसी, और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको कंटिन्यू का, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फिर आपको टर्न ऑन पे क्लिक करना है और कुछ इस तरीके से परमिशन दे देना है। उसके बाद जो है आपको आधार नंबर फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं प्रोसेसिंग ले रहा है, तो मैं यहाँ पे वेट करता हूँ। अब यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको अपने आधार कार्ड का नंबर फिलअप करना है बारह डिजिट का, और आधार नंबर फिलअप करने के बाद यहाँ पे आपको टिक करना है और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक कर देंगे आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर जो है लिंक होगा, उस मोबाइल नंबर पे जो है ओटीपी रिसीव हो जाएगा और ओटीपी डालकर कंफर्म कर देंगे तो आपका यहाँ पे आधार ई केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। तो जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव हो जाएगा, जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक होगा, और ओटीपी डालकर कंफर्म कर देंगे आपका आधार ई केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको सीधे बैक आना है और बैक आने के बाद यहाँ पे आपको जो है पैन कार्ड अपलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे बैक कर लेता हूँ। अब यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको पैन कार्ड का, देख सकते हैं। तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, अपलोड गैलरी और टेक फोटो। तो अगर आपके गैलरी में पैन कार्ड है तो आपको इस पर क्लिक करके आप जो है गैलरी से पैन कार्ड को अपलोड कर सकते हैं, नहीं तो टेक फोटो का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके आप जो है कैमरा स्टार्ट करके आप जो है पैन कार्ड का फ्रंट साइड कैप्चर कर सकते हैं। तो यहाँ पे पैन कार्ड का फ्रंट साइड कैप्चर करना है और यहाँ पे सेल्फी का ऑप्शन है तो इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रोसीड टू टेक सेल्फी, और जैसे ही आप प्रोसीड टू टेक सेल्फी पे क्लिक करेंगे आपका कैमरा स्टार्ट हो जाएगा और आपका कैमरा स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद जो है आपको अपना एक सेल्फी कैप्चर कर लेना है और जैसे ही आप सेल्फी कर कैप्चर कर लेंगे तो आपका यहाँ पे जो है डॉक्यूमेंट वाला जो प्रोसेस है सारा यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद जो है आपको सीधे बैक आ जाना है और जैसे ही आपका जो है केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद जो है लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। तो मैं आपको बता दूं कि केवाईसी कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे ग्रीन टिक लग जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो प्रोफाइल डिटेल्स है इसमें आपको जो है बैंक डिटेल आपको फिलअप करना पड़ेगा। बैंक डिटेल जो भी आप जो है बैंक अकाउंट में पैसे लेंगे वो बैंक अकाउंट आप फिलअप करेंगे जब आपका यहाँ पे ग्रीन टिक लग जाएगा और उसके बाद जो है रिफ्रेश डिटेल्स में आपको लोन नंबर शो कर जाएगा। तो आप जो है जैसे ये जो है देख सकते हैं यहाँ पे पच्चीस परसेंट कंप्लीट हो चुका है और इसी तरीके से आप चारों स्टेप कंप्लीट कर देंगे तो ये हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद जो है आपके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हो जाएगा, जो कि बिल्कुल सिंपल है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो आप कुछ इस तरीके से जो है आप phonepe ऐप के जरिए क्रेडिट बी से लोन ले सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye.